दोस्तों, आज से हम MS word सीखना स्टार्ट कर रहे हैं और ये MS word की पहली क्लास है। काफ़ी लोगों ने मुझे बोला है कि MS word सिखाइए, वो भी बिल्कुल शुरू से। तो आप लोगों की रिक्वेस्ट पे मैं MS word सिखाने जा रहा हूँ, वो भी शुरू से। तो यदि आप MS word के बारे में बिल्कुल नहीं जानते हैं तो ये जो सीरीज आने वाली है MS word की, जैसे part one, part two, part three, तो MS word की जो सीरीज आएगी उसमें आप MS word बिल्कुल शुरू से सीख सकते हैं और वो भी बिल्कुल आसान तरीके से। तो इस सीरीज के साथ में आप पूरा जुड़ जाइए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ भी वीडियो को शेयर कर दीजिए ताकि आपके दोस्त भी MS word शुरू से सीख सकें। दोस्तों, यदि आप इस सीरीज के साथ में बिल्कुल शुरू से जुड़े रहते हो, जैसे part one, part two, part three आएगा और जितने भी पार्ट बनेंगे उनको आप शुरू से और एंड तक देखते हो, तो मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि आप MS word बिल्कुल अच्छी तरीके से सीख जाओगे। तो मैं जिस तरीके से आपको बताऊंगा तो उस तरीके से कोई भी बंदा सीख सकता है जिसको कंप्यूटर की बिल्कुल भी जानकारी नहीं है, और वो भी बिल्कुल आसान तरीके से सीख सकता है। इस सीरीज के साथ में आप जुड़े रहिए। तो चलिए यहाँ पर ज़्यादा बातें नहीं करते हैं, अब करते हैं हम वीडियो को स्टार्ट। तो दोस्तों, मेरा नाम है सुनील और आप सभी का स्वागत है स्टार्ट अगेन स्मार्ट क्लास में। दोस्तों, यदि आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए, क्योंकि वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है। तो यदि आप वीडियो को लाइक कर दोगे तो मुझे उससे काफ़ी मोटिवेशनल मिलती है वीडियो बनाने में। और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी शेयर ज़रूर कीजिएगा ताकि वो भी MS word शुरू से सीख सकें। और यदि आप चैनल पर पहली बार हो, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा। दोस्तों, MS word को सीखने से पहले हम ये जान लेते हैं कि MS word क्या है। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दूं, MS word का पूरा नाम microsoft word है, जिसे हम MS word के नाम से जानते हैं। यह एक word प्रोसेसिंग प्रोग्राम है जिसमें हम डॉक्यूमेंट्स बना सकते हैं, रिज्यूम बना सकते हैं, कोई लेटर लिख सकते हैं, कोई लोगो का डिजाइन बना सकते हैं या बुक कवर बना सकते हैं या ई बुक आदि इससे बना सकते हैं। और भी बहुत सारी चीज़ें हम MS word में बना सकते हैं। तो यहाँ से आपको ये क्लियर हो गया होगा कि MS word क्या है। यदि आपको ये क्लियर हो गया है तो वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। अब सीख लेते हैं कि आप अपने लैपटॉप या कंप्यूटर में MS word को चालू कैसे करोगे। चालू करने के बहुत सारे तरीके हैं, जिनमें से मैं कुछ तरीके आपको बता देता हूं। तो सबसे पहला तरीका क्या है, अपने लैपटॉप या डेस्कटॉप के स्क्रीन पर आपको राइट क्लिक करना है। उसके बाद में यहाँ पर आपको न्यू पर जाना है और यहाँ पर आपको MS Word डॉक्यूमेंट्स इस पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर एक शॉर्टकट बन के आ जाएगा, इसको आप ओपन कर लोगे।
तो देखिए microsoft word यहाँ पर ओपन हो जाएगा। इस तरीके से भी आप MS Word स्टार्ट कर सकते हैं। दूसरा तरीका क्या है, आप अपने कीबोर्ड से विंडो आर प्रेस कर सकते हैं और यहाँ पर आपको लिखना है विन word. विन word यहाँ पर नीचे आपको दिख जाएगा और यहाँ पर विन word टाइप करने के बाद में ओके पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप ओके पर क्लिक करोगे तो MS Word ओपन हो जाएगा और यहाँ पर आपसे ये पूछेगा कि आपको ब्लैंक डॉक्यूमेंट्स ओपन करना है या फिर कोई फाइल ओपन करनी है जो इसमें पहले से ही सेव है। तो अभी हमें ब्लैंक डॉक्यूमेंट्स ओपन करना है तो इस पर क्लिक कर देंगे तो MS Word ओपन हो जाएगा। और तीसरा तरीका क्या है, आपको यहाँ पर सर्च में जाना है या विंडो प्रेस करनी है अपने कीबोर्ड से और सर्च में जाने के बाद में यहाँ पर आपको लिखना है word. जैसे ही आप word लिखोगे तो यहाँ पर आपको दिख जाएगा word ऐप, इस पर आप क्लिक कर दोगे तो भी MS Word ओपन हो जाएगा। और यहाँ पर हम देख सकते हैं न्यू ब्लैंक डॉक्यूमेंट्स, इस पर हम क्लिक कर देंगे तो MS Word ओपन हो जाएगा। या फिर आप लेटेस्ट वर्जन यूज करते हो जैसे 2021, तो उसमें भी आपको सेम बटन्स मिलेंगे, बस थोड़ा बहुत डिफरेंट होता है, 95% बिल्कुल सेम होता है। तो देखिए कुछ इस तरीके से हमारा MS Word का इंटरफेस दिखाई देता है। इसको मैं थोड़ा छोटा करता हूं ताकि चीज़ें आपको प्रॉपर तरीके से समझ में आए। तो देखिए यहाँ पर आप कोने पे ले जाकर इसको छोटा बड़ा कर सकते हो, तो या फिर यहाँ से साइड से भी हम इसको छोटा बड़ा कर सकते हैं। वहीं आप यदि राइट साइड से या लेफ्ट साइड से इसको छोटा बड़ा करना चाहो तो यहाँ पर इसको लेकर आइए अपने कर्सर को या माउस को और इसको छोटा बड़ा कर लीजिए, या फिर यहाँ से नीचे से भी इसको इस तरीके से छोटा बड़ा कर सकते हैं। तो इतना आपने सीख लिया होगा कि इसको छोटा बड़ा कैसे कर सकते हैं। यहाँ पर आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है, यहाँ पर आपको ये जो ब्लू पार्ट्स दिख रहा है, यहाँ पर यदि हम अपना माउस लेकर आ जाएंगे और आपको इसे इधर खिसकाना है या लेफ्ट में खिसकाना है या राइट में खिसकाना है, तो आपको इस तरीके से यहाँ पर ब्लू पार्ट्स पर आना है और इस पर कर्सर को रखकर या माउस को रखकर हम इसे खिसका सकते हैं। तो यहाँ से आपको इसकी भी जानकारी होगी। अब बात करते हैं इसके पूरे इंटरफेस के बारे में। तो यहाँ पर मैं आपको इसके पूरे इंटरफेस के बारे में बता देता हूँ कि किसको क्या बोला जाता है। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो आपको ये ब्लू पार्ट्स दिखाई दे रहा है, जहाँ पर डॉक्यूमेंट्स word लिखा आ रहा है, इसको जो है टाइटल बार बोला जाता है। इसी पट्टी के साइड में आपको जो ये दिखाई दे रहा है माइनस वाला, इसको हम बोलते हैं मिनिमाइज बटन। यदि हम इस पर क्लिक कर देंगे तो जो आपका जो word है वो यहाँ पर टास्क बार में आ जाएगा। ऑल tab प्रेस करने से आपका जो word है वो दोबारा ओपन हो जाएगा। और उसी के बराबर में आपको ये दिखाई दे रहा है, ये मैक्सिमाइज का बटन है। अगर हम इस पर क्लिक कर देंगे तो ये पूरा बड़ा हो जाएगा इस तरीके से, और फिर अपने हिसाब से हम इसको एडजस्ट कर सकते हैं।
और उसी के बराबर में हम यहाँ पर क्रॉस का निशान दे सकते हैं। यदि हम इस पर क्लिक कर देंगे तो word बंद हो जाएगा। तो ये तीनों चीज़ आपको समझ में आ गई होगी। इसी के लेफ्ट साइड में ये जो बटन दिए गए हैं ये कौन से बटन है, तो देखिए यदि मैं यहाँ पर अपने कर्सर को लेकर आऊँगा तो यहाँ पर हम देख सकते हैं customise quick access tool bar. तो इसको हम क्विक एक्सेस टूल बार बोलते हैं। तो हम इसको क्विक एक्सेस टूल बार क्यों बोलते हैं? क्विक एक्सेस टूल बार हम इसलिए बोलते हैं, हम यहाँ पर सिर्फ वो बटन रखते हैं जिनको हमें जल्दी से एक्सेस करना हो या जल्दी से ओपन करना हो। तो इसके अंदर यहाँ पर तीन बटन पहले से ही दिए गए हैं। पहला है सेव का, दूसरा है अंडो और तीसरा है रिपीट का। तो यदि हमें यहाँ पर और भी बटन ऐड करने हैं तो यहाँ पर हम इस पर क्लिक करके और बटन ऐड करने हैं। जैसे मैं यहाँ पर ओपन पर क्लिक करके ओपन का बटन ऐड कर लूँगा तो यहाँ पर देखिए ओपन का बटन ऐड हो गया। और यदि हम न्यू पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर न्यू का बटन ऐड हो जाएगा। और यदि हमें इन बटन को हटाना है तो देखिए यहाँ पर जो टिक आ रहा है इस पर हम क्लिक कर देंगे तो वो बटन यहाँ से हट जाएंगे। तो यहाँ से हमने ऊपर वाली पट्टी को समझ लिया है। अब इसी के नीचे आपको यहाँ पर ये कुछ ऑप्शंस दिखाई दे रहे हैं, जैसे insert, ड्रॉ, डिजाइन, लेआउट। तो इसको जो हम बोलते हैं इसको बोलते हैं हम रिबन। और रिबन में जो दिए गए हैं home, insert, draw, design, layout, इनको हम menu बार बोलते हैं और इनको tab भी बोलते हैं। तो इसको tab बोला जाता है और menu बार दोनों ही बोला जाता है। तो ये जो menu बार है इसमें अलग-अलग बटन दिए गए हैं, जैसे home, insert, ड्रॉ, डिजाइन। और ऐसे ही home को कई भागों में बांटा गया है, जैसे फॉन्ट, पैराग्राफ, स्टाइल। और ऐसे ही insert को कई भागों में बांटा गया है, जैसे पेजेस, टेबलेट्स और मीडिया, इस तरीके से। तो इन सभी के बारे में भी हम बात करेंगे धीरे-धीरे। जैसे हम insert को खोलेंगे या home को खोलेंगे तो उसमें कई सारे भाग होंगे और वो भाग भी कई सारे बटनों में बटा हुआ होगा। तो ये चीज़ भी आपको समझ में आ गई है। तो कभी कभार होता क्या है कि ये जो रिबन्स हैं वो हमारा जो है गायब हो जाएगा। तो देखिए इस तरीके से हो जाएगा, वो दिखाई नहीं देगा। तो हमें क्या करना है, हमें यहाँ पर जाना है, home पर या insert में किसी पे भी जाना है, उस पर हम क्या करेंगे, डबल क्लिक कर देंगे तो वापिस आ जाएगा। और यदि फिर हमें इसे गायब करना है या हटाना है तो फिर इस पर डबल क्लिक कर देंगे तो वो हट जाएगा। या फिर हम दूसरे तरीके से भी कर सकते हैं। यहाँ पर हम किसी पे भी राइट क्लिक करेंगे और यहाँ पर हम देख सकते हैं रिबन्स, इस पर जो टिक आ रहा है उसको हम यहाँ से हटा देंगे तो ये रिबन्स वापिस आ जाएंगे। तो यहाँ से आपने इसको मिनिमाइज और मैक्सिमाइज करना भी सीख लिया है। यहाँ पर देखिए ये जो पेज आपको दिखाई दे रहा है इसको हम बोलते हैं वर्क एरिया। हम इसको पेज भी बोलते हैं और इसको हम वर्क एरिया भी बोलते हैं। और ये जो टिमटिम आ रहा है इसको हम बोलते हैं कर्सर। और देखिए ये जो मैं हिला रहा हूँ इसको हम माउस पॉइंटर बोलते हैं, माउस पॉइंटर। तो कर्सर हमारा जहाँ पर भी हम काम करेंगे उसको इंडिकेट करता है। तो यहाँ से आपको ये भी क्लियर हो गया होगा।
और अब देखिए यहाँ पर आपको यहाँ पर ये बटन आपको दिखाई दे रहा होगा। तो एक बटन आपको यहाँ पर नीचे दिखाई देगा, कब, जब हम इसको जूम कर लेंगे तब। तो देखिए हमने यहाँ पर जूम करा तो यहाँ पर ये दिखाई देने लगा। तो यहाँ पर आपको एक बटन यहाँ पर ये दिखाई दे रहा है, देखिए, और एक यहाँ पर ये दिखाई दे रहा है। तो इसको क्या बोला जाता है, इसको बोला जाता है स्क्रॉल बार। तो इससे हम क्या करते हैं, इससे यदि हमने कुछ भी काम किया है और वो काम हमने नीचे तक किया है तो हम उस काम को नीचे तक ऐसे स्क्रॉल करके देख सकते हैं इस तरीके से। और वैसे ही यदि राइट साइड में कुछ चीज़ें छिप रही हैं तो आप ऐसे स्क्रॉल करके उसको देख सकते हो। तो यहाँ से ये भी समझ में आ गया होगा कि इसको बोला जाता है स्क्रॉल बार। स्क्रॉल बार दो होते हैं, एक वर्टिकल होता है और एक हॉरिजॉन्टल होता है। तो अभी देखिए यहाँ पर आपको रूलर नहीं दिखाई दे रहा होगा, मैंने यहाँ से इसको हटा दिया था। तो यहाँ से हम view में जाके इसको हम टिक कर देंगे तो यहाँ पर आपको ये रूलर दिख जाएगा। तो देखिए रिबन के ठीक नीचे रूलर पाया जाता है, इसको हम रूलर बोलते हैं, और ये वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल दोनों होता है। तो रूलर क्या काम करता है, वो हमारे पेज की माप को बताता है। तो ये चीज़ भी आपको समझ में आ गई होगी। तो देखिए अब हम नीचे की साइड में आ जाते हैं। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं, यहाँ पर आपको पेज दिखाई दे रहा है, जैसे ये पेज वन, फिर word, इंग्लिश, यूनाइटेड स्टेट, और यहाँ पर आपको यहाँ पर ये दिखाई देगा रीड मोड, प्रिंट लेआउट और वेब लेआउट। तो इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं स्टेटस बार। इस वाली पट्टी को बोलते हैं स्टेटस बार, ठीक है। और यहाँ पर हम देख सकते हैं रीड मोड और ये प्रिंट लेआउट और वेब लेआउट। तो यही चीज़ आपको यहाँ पर view में भी दिख जाएंगी, जैसे रीड मोड, प्रिंट लेआउट और वेब लेआउट। इनके बारे में भी हम बाद में सीखेंगे। तो ये स्टेटस बार क्या काम करता है, जैसे यहाँ पर अभी ये पेज वन दिखा रहा है और जैसे हम इसमें यहाँ पर कुछ लिखेंगे तो ये क्या करेगा, ये यहाँ पर word भी दिखाएगा हमने कितने word यहाँ पर टाइप किए हैं। अब देखिए हमने एक word हमारा ये हो गया और एक word ये हो गया, तो यहाँ पर ये टू वर्ड्स यहाँ पर इसने दिखा दिए, दो वर्ड्स हमने यहाँ पर टाइप कर दिए और अभी पेज वन है। और यदि हम कंट्रोल एंटर मारेंगे यहाँ पर तो देखिए दो पेज हमारे यहाँ पर बन जाएंगे, एक पेज ये हो गया और एक पेज ये होगा। तो यहाँ पर अब देखिए पेज नंबर पेज नंबर टू भी आ चुका है, पेज वन और पेज टू, ठीक है। तो ये चीज़ भी आपको समझ में आ गई होगी। अब इसी के ठीक बराबर में हम यहाँ पर देख सकते हैं जूम इन जूम आउट। तो हम इसको यहाँ से जूम आउट भी कर सकते हैं, यानी कि इसको बड़ा कर सकते हैं अपने पेज को, और इसको जूम इन भी कर सकते हैं। तो ज़्यादा से ज़्यादा हम जूम कितना कर सकते हैं, 500 तक हम मैक्सिमम जूम कर सकते हैं, और मिनिमम हम कितना कर सकते हैं, मिनिमम हम यहाँ पर टेन तक जूम कर सकते हैं। ठीक है, तो अभी फ़िलहाल के लिए मैं इसको हंड्रेड कर सक देता हूँ। तो थोड़ा सा और बड़ा कर लेते हैं ताकि हमें ठीक से दिख सके। हम अब हम क्या करेंगे, हम यहाँ पर फाइल्स में जितने भी ये बटन दिए गए हैं उनके बारे में हम बारी बारी से बात कर लेते हैं। तो सबसे पहला जो बटन है वो वो है न्यू का। तो न्यू में क्या करते हैं हम, जैसे न्यू पर हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर एक ब्लैंक डॉक्यूमेंट्स, इस पर हम क्लिक करके एक नया डॉक्यूमेंट्स ओपन कर सकते हैं। जैसे हमने इस पर क्लिक करा तो यहाँ पर एक डॉक्यूमेंट्स टू के नाम से यहाँ पर एक डॉक्यूमेंट्स ओपन हो गया। ठीक है, तो इसे अभी फिलहाल के लिए हम बंद कर देते हैं यहाँ से क्रॉस करके। उसके बाद में यहाँ पर दूसरा ऑप्शन है ओपन का। ओपन में क्या होगा, जैसे यदि हमारी कोई भी फाइल word में पहले से सेव हो रखी है तो उसको हम यहाँ पर ओपन पर क्लिक करके ओपन कर सकते हैं। जैसे हमें कहाँ से ओपन करनी है, हमें करनी है ब्राउज में जाके, जैसे हमें डेस्कटॉप पे मैंने एक फाइल रखी हुई है, वहाँ से जाके हम ये वाली फाइल माई वर्ड्स इसको हम ओपन कर लेंगे तो ये फाइल ओपन हो जाएगी। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं यहाँ पर माई word के नाम से एक फाइल ओपन हो चुकी है और अब दो फाइल हमारे पास में ओपन है, एक word वन और एक माई word. ठीक है, तो अभी हम इसको बंद कर देते हैं यहाँ पर। तो आगे बढ़ने से पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पर कुछ टेक्स्ट हम insert कर लेते हैं। तो टेक्स्ट insert कराने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर एक फंक्शन लिखेंगे equal to R A N D rand और यहाँ पर ब्रैकेट ओपन और ब्रैकेट क्लोज। तो अब हम क्या करेंगे, हम एंटर प्रेस कर देंगे तो क्या होगा, word हमें अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर कुछ पैराग्राफ या कुछ टेक्स्ट हमें यहाँ पर लिख कर दे देगा। ठीक है, और यदि अभी मैं इसको कंट्रोल जेड करता हूँ और यदि हमें अपनी मर्जी से कुछ पैराग्राफ चाहिए तो जैसे हमें यहाँ पर कुछ और ज़्यादा लाइन चाहिए तो हम क्या करेंगे, जैसे मुझे यहाँ पर दस लाइन चाहिए और वो लाइन कितने पैराग्राफ की होनी चाहिए, जैसे वो तीन तीन पैराग्राफ की होनी चाहिए तो हम कॉमा लगा के थ्री लिख देंगे और यहाँ पर एंटर प्रेस कर देंगे। तो अभी क्या होगा, यहाँ पर जो होगा, यहाँ पर ये दस लाइन का टैक्स हमारे पास में आ जाएगा, जैसे one two three four five six, ऐसे ही यहाँ पर ये दस लाइन का पैराग्राफ यहाँ पर आ जाएगा और एक लाइन के अंदर तीन पैराग्राफ होंगे। जैसे यहाँ पर हम यहाँ पर देख सकते हैं फुल स्टॉप, तो एक पैराग्राफ ये हो गया और एक पैराग्राफ यहाँ पर दूसरा फुल स्टॉप, दो और एक तीन। तो ऐसे ही ये तीन तीन पैराग्राफ के जो हमारी जो लाइन है वो यहाँ पर insert हो जाएंगे या टेक्स्ट आ जाएगा। तो ठीक है, ये भी आप सीख गए होंगे कि हम पैराग्राफ कैसे ऐड कर सकते हैं किसी ब्लैंक पेज में।
और अभी हम इसको कंट्रोल जेड करते हैं तो आपको ये फंक्शन कहीं पर लिख लेना है, equal to R N D rand. और यदि आप इसको याद कर सकते हो तो इसको याद कर लेना। तो यहाँ पर हमने ये भी सीख लिया कि हम पैराग्राफ कैसे ऐड कर सकते हैं और मैं इसे कंट्रोल जेड करता हूँ। तो यहाँ पर आप ये जो फंक्शन है इसको आप कहीं लिख सकते हैं किसी नोटबुक में, या फिर आप इसको याद भी कर सकते हैं। तो अब हम आगे बढ़ते हैं। हमने फाइल में हमें पता चल गया था न्यू, न्यू में हम क्या करते हैं और ओपन में क्या कर सकते हैं। अब थर्ड है यहाँ पर सेव। तो सेव में क्या करते हैं, जैसे हमने कोई भी word फाइल खोली, उसमें कुछ काम किया, जैसे हमने यहाँ पर ये सब कुछ काम कर लिया, उसके बाद हमें क्या करना है, फाइल को सेव करना है। तो हम यहाँ पर जाके फाइल को सेव कर सकते हैं, या फिर इसकी शॉर्टकट कमांड है कंट्रोल एस। तो अभी मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ सेव पर। अब हमें सेव कहाँ पर करना है, जैसे सेव मुझे डेस्कटॉप पर करना है या किसी ड्राइव में सेव करना है, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर जैसे सी ड्राइव हम यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे तो उसमें सेव कर देंगे, या किसी फोल्डर में ओपन करना है तो फोल्डर ओपन कर लेंगे। तो अभी जैसे मैं डेस्कटॉप पर इसको सेव कर देता हूँ और यहाँ पर डेस्कटॉप सेलेक्ट करने के बाद में यहाँ पर फाइल का हम कुछ भी नाम दे देंगे। जैसे मैं यहाँ पर इसको word फाइल वन और यहाँ पर हमें word डॉक्यूमेंट्स ये ऐसे ही सेलेक्ट रहने देना है हमें, और सेव पर क्लिक कर देंगे। तो हमने यहाँ पर लिखा word फाइल वन और डेस्कटॉप पर हम इसको सेव कर रहे हैं। तो अभी मैं इसको मिनिमाइज करके आपको दिखा देता हूँ। तो अभी हम यहाँ पर देख सकते हैं एक word फाइल वन के नाम से एक फाइल आ चुकी है यहाँ पर, ठीक है। तो ये भी हमें पता चल गया। अब हम आगे चलते हैं और उसके बाद में है सेव एज। सेव एज में क्या करते हैं हम, जैसे हमने कोई भी फाइल सेव कर चुके हैं ऑलरेडी, जैसे अभी हमने ये word फाइल वन सेव कर चुके हैं और अभी इसी को हमें कहीं और सेव करना है, तो वो हम क्या करेंगे, ये दोबारा से हमें इसको सेव करना है, तो हम क्या करेंगे, इस पर फाइल पर क्लिक करेंगे, सेव एज, इस पर हम क्लिक कर देंगे। और हमें कहाँ पर सेव करना है, डॉक्यूमेंट्स में सेव करना है, डेस्कटॉप पर। तो अभी मैं फिलहाल इसे डेस्कटॉप पर ही दोबारा सेव कर लेता हूँ और अब मैं इसका नाम दे देता हूँ word फाइल टू और यहाँ पर सेव पर हम क्लिक कर देंगे, ठीक है। यदि अब हम चेक करें तो अभी हम देख सकते हैं एक फाइल यहाँ पर और सेव हो चुकी है, word वन और ये word टू, जिसके अंदर सेम हमारा डेटा है या सेम मैटर है इसके अंदर, ठीक। तो यहाँ पर हम सेव और सेव एज भी सीख चुके हैं, सेव कैसे करनी है, सेव हमें कब करनी है और सेव एज कब करनी है। यदि हम न्यू word यानी न्यू डॉक्यूमेंट्स को सेव कर रहे हैं तो उसे हम सेव करेंगे, और यदि कोई फाइल ऑलरेडी सेव है तो हम उसको सेव एज कर देंगे, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा प्रिंट, तो ये भी हम सीख लेते हैं। प्रिंट में हम क्या करते हैं, जैसे हमारा कोई भी डॉक्यूमेंट्स है या कुछ भी हमने काम किया है, अब उसको हमें प्रिंट देना है, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर फाइल पर जाएंगे, यहाँ पर प्रिंट पर क्लिक कर देंगे। प्रिंट पर क्लिक करने के बाद में यहाँ पर हमें बहुत सारे ऑप्शन दिख जाएंगे। तो इस पर हम मैं अलग से एक वीडियो बना दूंगा, क्योंकि प्रिंट के अंदर हमें बहुत कुछ सीखना होता है और उसके अंदर काफ़ी कुछ होता है सीखने के लिए। बाकी मैं अभी आपको मोटा-मोटा यहाँ पर बता देता हूँ। तो जैसे यहाँ पर हम देख सकते हैं, ये हमारा प्रिंट का लेआउट है और यहाँ पर कितनी कॉपी हमें प्रिंट निकालनी है वो हम नंबर यहाँ पर दे देंगे। हमें कितने पेज प्रिंट करने हैं यहाँ पर दे सकते हैं। और यहाँ पर हम देख सकते हैं मार्जिन हमें क्या करना है, तो मार्जिन हम यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं, मार्जिन वगैरह कितना मार्जिन रखना है ये सब हम यहाँ पर ले सकते हैं। और कौन सा पेपर हमें सेलेक्ट करना है, ए फोर साइज का करना है या ए थ्री का। तो मार्केट में जो ज़्यादा पेपर मिलते हैं वो ए फोर साइज़ के होते हैं, तो हमें यहाँ पर ए फोर साइज सेलेक्ट करके रखना है ज़्यादातर। तो यहाँ पर हम ये सब कुछ कर सकते हैं। बाकी डिटेल्स में हम यहाँ पर एक अलग से वीडियो बनाएंगे। तो अब हमने यहाँ पर प्रिंट का ऑप्शन भी सीख लिया, प्रिंट कैसे करना है, ठीक है। और आगे हम देख सकते हैं शेयर। यदि हमें ये word डॉक्यूमेंट्स या कोई भी word डॉक्यूमेंट्स जो भी आपने क्रिएट करा है या जिस पर भी आपने काम किया है उसको आपको किसी को शेयर करना है, तो यहाँ पर हम शेयर पर क्लिक कर सकते हैं। और उसे हम शेयर कैसे कर रहे हैं, ईमेल के थ्रू कर रहे हैं या प्रेजेंट ऑनलाइन कोई भी वेबसाइट के थ्रू शेयर कर रहे हैं, तो वो हम शेयर कर सकते हैं। तो ये चीज़ भी आपको समझ में आ गई होगी कि शेयर कैसे करते हैं फाइल को। तो नेक्स्ट क्या है यहाँ पर एक्सपोर्ट। एक्सपोर्ट में क्या होता है, जैसे किसी फाइल को एक्सपोर्ट करना है हमें और किसी जैसे हमें इसे पीडीएफ में चेंज करना है या एक्सपीएस डॉक्यूमेंट्स में चेंज करना है या किसी और फाइल में हमें चेंज करना है, तो हम एक्सपोर्ट में जाके उसे चेंज कर सकते हैं। या फिर जैसे इसकी हमें ये word फाइल है, इसका पीडीएफ बनाना है तो पीडीएफ बना सकते हैं, पीडीएफ में कन्वर्ट कर सकते हैं, या फिर इसको नोटपैड में कन्वर्ट करना है तो उसमें कर सकते हैं। तो I hope ये भी चीज़ आपको समझ में आ गई होगी। और नीचे आपको एक ऑप्शन दिखेगा मोर। मोर पर क्लिक करके हमें एक ऑप्शन दिखेगा यहाँ पर क्लोज का। अगर क्लोज पर क्लिक कर देंगे तो ये जो फाइल है word डॉक्यूमेंट्स हमारी बंद हो जाएगी। अकाउंट में हम अकाउंट ऐड कर सकते हैं, तो जैसे यहाँ पर हम अपने नाम से साइन इन कर सकते हैं word को, ठीक है। तो मोर में ही आपको एक ऑप्शन दिखेगा ऑप्शन, इस पर हम क्लिक करके यहाँ से बहुत सारी चीज़ें चेंजेस कर सकते हैं। तो ये जो पार्ट्स हैं वो एडवांस word का है, तो ये थोड़ा एडवांस में आ जाता है। इस पर एक अलग से वीडियो बनेगी तो उसे हम बाद में बनाएंगे और बाद में सीखेंगे। तो यहाँ से हमने जो है यहाँ पर एक फाइल वाला ऑप्शंस फाइल वाला बटन हमने पूरा कंप्लीट कर लिया है। तो अभी हम इस वीडियो को इतना ही रखते हैं और सीरीज के साथ में आप जुड़े रहिए।
और वीडियो के लाइक शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलिए। और यदि आपके मन में कुछ सवाल है तो आप हमें नीचे कमेंट्स करके ज़रूर बताइए। तो मिलेंगे एक नई वीडियो में कुछ नई जानकारी के साथ में। तो तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।